अस्सलाम वालेकुम, Programmer Cheema here. पिछली वीडियो में हमने अपनी breakout की game को तकरीबन मुकम्मल कर लिया था, स्कोरिंग को इंप्लीमेंट करके, डिफ़िकल्टी को इंप्लीमेंट करके, और साथ साथ हमने लूज कंडीशन को भी इंप्लीमेंट किया इस तरह से कि हमने एक रीसेट का फंक्शन बनाया जो कि सिर्फ तब चलता है जब ball bottom boundary of window से टकराती है, यानी कि जो नीचे बाउंड्री है विंडो की उससे टकराती है बॉल, तो game रीसेट हो जाती है, यानी कि प्लेयर जो है वो game को हार जाता है। और इस वीडियो में हम अपनी game के अंदर चंद ऐसी चीज़ें बदलने लगे हैं कि जिससे पूरी की पूरी game का डिज़ाइन, स्टाइल और जो इंटरेस्ट है वो बदल जाएगा और game बहुत बेहतर हो जाएगी। तो अब हम कोड में चलते हैं और वी एस कोड खोलकर देखते हैं कि क्या चेंजेस हैं, क्या बदलते हैं। Let's just get on. तो अब हम अपनी इस गेम breakout को देखते हैं और गौर करते हैं कि इसके अंदर क्या हम चेंजेस कर सकते हैं, क्या वो हल्की फुल्की चीज़ों को बदल सकते हैं कि जिससे game पूरी की पूरी अच्छी हो जाए, बेहतर हो जाए, राइट। क्योंकि अभी जो game है उसमें कुछ मसले मसाइल हैं, वैसे तो बहुत सारे मसले हैं, लेकिन अभी जो हम गौर करना चाह रहे हैं वो कुछ ही मसले हैं। तो अब मैं game खेलता हूँ आपके सामने, राइट। ये बॉल है और ये आई मीन इसकी एंगल बहुत कम है, रैंडमली क्योंकि एंगल चुना जाता है। और देख सकते हैं कि प्लेयर पैडल का जो है बॉल पर कोई मीनिंगफुल कंट्रोल नहीं है, बॉल बस ऊपर नीचे आती है और हमने बॉल को सिर्फ नीचे जाने से रोकना होता है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि game design का एक एस्पेक्ट होता है, एक एलिमेंट होता है जिसको हम कहते हैं player agency, राइट। इस game की player agency काम है। Player agency से क्या मुराद है कि प्लेयर के पास कितने तरीके हैं कि वो जिससे game वर्ल्ड, जो हमारी जो game विंडो है, game वर्ल्ड इसको हम कह सकते हैं, राइट, इसके साथ जो इंटरेक्शन करता है प्लेयर वो क्या मीनिंगफुल कर सकता है या नहीं। मीनिंगफुल इंटरेक्शंस प्लेयर की game के साथ बिल्कुल भी नहीं है, राइट। सिर्फ बॉल को रोकना होता है नीचे जाने से, टच करने से बाउंड्री, that's it, ये मकसद है। तो हम चाहते हैं कि इसके अंदर ना, इस game के अंदर कोई मीनिंगफुल इंटरेक्शंस हो प्लेयर के बॉल के साथ, इस वर्ल्ड के साथ, ब्लॉक्स के साथ, सबके साथ। और उसका एक तरीका जो मैंने सोचा वो ये है कि बॉल जो है वो जब पैडल से टकराए तो उसका एंगल चेंज हो बेस्ड ऑन के ball paddle के कौन से हिस्से से टकराई है। मिसाल के तौर पर अगर ball paddle के कोनों से टकरा रही है तो उसका एंगल ज़्यादा बदलेगा, और अगर कोनों की बजाय बीच से टकरा रही है पैडल के तो बॉल का एंगल जो है वो कम हो जाएगा। और इससे एक तरह से प्लेयर को एजेंसी मिल जाएगी कि अब प्लेयर बॉल की एंगल्स को, बॉल के मूवमेंट्स को एक मज़ेदार तरीके से बदल सकता है और उसके साथ खेल सकता है। उससे I think game का मज़ा भी ज़्यादा हो जाएगा और game थोड़ी इंटरेस्टिंग हो जाएगी। एक तो ये बात, और दूसरी जो बात है वो ये है कि जितने भी ब्लॉक्स हम देख सकते हैं, आई थिंक 160 ब्लॉक्स हैं, ये सारे ब्लॉक्स का कलर सेम है, ऑरेंज ब्लॉक।
हालांकि मल्टीपल कलर्स होने चाहिए थे, और बल्कि जो हम मैंने शुरू में breakout का डेमो दिखाया भी था उसमें भी मल्टीपल कलर्स ही यूज़ हो रहे थे, और वो हम इस वीडियो में इम्प्लीमेंट करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से हम इन ब्लॉक्स को मल्टीपल कलर्स दे सकते हैं। तो अब हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, लेकिन इम्प्लीमेंट करने से पहले मैं एक छोटा सा आ, मतलब ब्रीफ ओवरव्यू दे दूं कि मैं क्या कह रहा हूं कि बॉल जो है किस तरह से प्लेयर पैडल के साथ जहां टकराएगी कि उस रिलेशन से बॉल का एंगल चेंज हो, तो ये कैसे हो सकता है, राइट। तो ये पैडल है हमारा। अब पैडल के सेंटर में जब बॉल टकराएगी तो उसका एंगल जो है बॉल के मूवमेंट का वो कम हो जाएगा। लेकिन अगर यही बॉल मतलब जितना राइट साइड या लेफ्ट साइड पे टकराएगी उतना एंगल उस साइड के लिहाज से कम या ज़्यादा होगा, और वो कम ज़्यादा इस तरह से होगा कि स्पीड एक्स जो है वो कम या ज़्यादा हो जाएगी। ऑब्वियसली ये सारा कुछ हमने ball paddle कोलिजन में करना है, तो मैं ढूंढता हूँ ball paddle कोलिजन के कोड को, और ये मुझे मिल गया ball paddle कोलिजन। अब जब ये स्पीड चेंज हो गई तो स्पीड के चेंज होने के बाद हम इधर सारा प्रोसेस कर सकते हैं। तो हमें दो तरह के सेंटर्स चाहिए, एक पैडल का सेंटर होगा और एक बॉल का सेंटर होगा। तो मैं लिखता हूँ float paddle center equals to paddle dot get position x, right. जब मैं सेंटर की बात करूँ तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि सिर्फ एक्स एक्सिस में सेंटर, वाई एक्सिस का आपने क्या करना है, सिर्फ एक्स एक्सिस, ठीक है। तो पैडल की एक्स पोजीशन ले लिया, उसमें अगर मैं पैडल का हाफ साइज ऐड कर दूँ तो मुझे पैडल का सेंटर मिल जाएगा। Get size dot x divide by two, जो कि ये फ्लोट्स हैं सारा कुछ, तो फ्लोट में ही लिखना चाहिए, डॉट ज़ीरो एफ। और फिर इसी तरह बॉल का सेंटर, क्योंकि ज़ाहिर है हम सेंटर्स को कंपेयर कर रहे हैं कि वो कहाँ लग रहे हैं, उसके मुताबिक हम स्पीड एक्स को बदलेंगे। तो मैं यहाँ लिखता हूँ ball dot get position dot x plus ball dot, इसका बॉल जो कि सर्कल है तो it's not a size, इसका साइज तो नहीं होगा, इसका रेडियस होगा। तो गेट रेडियस, और रेडियस जो है वो पहली हाफ होता है डायमीटर का, तो इसको मल्टीप्लाई बाई टू करने की जरूरत नहीं। और अब तो काफ़ी ऑब्वियस है कि क्या करना है, स्पीड डॉट एक्स के अंदर ऐड कर देना है डिफरेंस ऑफ दी सेंटर्स, जो सेंटर्स के डिफरेंसेस होंगे उनको ऐड कर देंगे और उनको एम्पलीफाई कर देंगे किसी फैक्टर से। मिसाल के तौर पे फाइव पॉइंट ज़ीरो एफ ये फैक्टर है जिससे एम्पलीफाई कर रहे हैं उस डिफरेंस को, कि ताकि थोड़ा चेंज नज़र भी आए। तो ball center minus paddle center, right, और इस तरह से हमें player agency मिल जाएगी। ऑलराइट, टाइम टू प्ले। मैं कोने से टच करता हूँ और गौर किया एंगल बदल गया, राइट। अब game मज़े किया है, और फिर मैंने एंगल कम कर दिया कोने से टकराई तो। तो दैट्स द थिंग, ये और मज़ीद आगे, राइट, ये wow, how cool is that. Change of angle जो है वो game के अंदर काफ़ी वेरिएशन लेकर आ रहा है। और मैं एंगल ऊ इतना ज़्यादा चेंज कर दिया था कि मैं हार गया। इसी तरह मैं कोशिश करूँ कि मैं एंगल ना चेंज करूँ तो इसके लिए इसका मतलब है कि मुझे बॉल को मुसलसल सेंटर पे हिट करना पड़ेगा पैडल के, राइट। या फिर मैं कोने में अगर हिट करूँगा तो बॉल का एंगल चेंज हो जाएगा। How cool is that. और अब मैं कोशिश कर रहा हूँ नहीं एंगल सही हो जाए, एंगल सही करते हैं, ये एंगल सही करते हैं, ये देखा, अब मैं बॉल को एक तरह से कंट्रोल कर रहा हूँ, राइट। और ये है वो player agency के अब बॉल के साथ जो पैडल टकरा रहा है उसमें उसकी कोई मीनिंग तो है, कोई सेंस तो है, वरना इससे पहले क्या सेंस थी? पहले बस आप बॉल को रोक रहे थे नीचे विंडो की लोअर बाउंड्री को टच करने से। तो अब हम एक और चीज़ ठीक करते हैं और वो ये है कि ब्लॉक्स के मुख्तलिफ कलर्स हों। अभी ब्लॉक सिर्फ एक ही कलर के हैं सारे। तो ब्लॉक्स के कलर्स हम इस तरह से सेट करेंगे कि जो हमारी बूलियन अरे है ब्लॉक्स की, ये बूलियन है ना, बूलियन, बल्कि game डॉट एच में जाते हैं और देखते हैं यहाँ बूल एस्टेरिस्क इज ब्लॉक, ठीक है, बूलियन अरे। अगर हम इसको इंटीजर में रिप्रेजेंट करें और माइनस वन का मतलब है कि ब्लॉक नहीं होगा, और फिर ज़ीरो वन टू थ्री का मतलब है फलां कलर का ब्लॉक, फलां कलर का ब्लॉक, यानी कि हम कह सकते हैं मिसाल के तौर पे ज़ीरो इज का मतलब है ब्लू ब्लॉक, वन का मतलब है रेड ब्लॉक, और फिर हम इस ब्लॉक की अरे के अंदर जो इंटीजर अरे है उसके नंबर सेट करें और उस लिहाज से हम ब्लॉक के डिफरेंट कलर्स अचीव कर सकते हैं। आई होप के ये बात क्लियर है, और अगर नहीं है तो अभी हम करके देख लेते हैं। बूल को मैं इंट लिखता हूँ, अब बूलियन की बजाय इंटीजर अरे है, मैं गेम डॉट सी पी में जाता हूँ और अभी यहाँ फॉल्स है, फॉल्स की बजाय माइनस वन कर देते हैं और बूल की बजाय इंट, और यह जितना जहाँ जहाँ भी बूलियन के तौर पे इस ब्लॉक की अरे इस्तेमाल हो रही है वहाँ हमने उसको इंटीजर के तौर पे इस्तेमाल करना है। माइनस वन का मतलब है कि कोई ब्लॉक नहीं। अब मैं रीसेट में जाता हूँ, रीसेट में ट्रू आ रहा है, तो ट्रू की बजाय हम कर सकते हैं, ये थोड़ा सा ट्रिकी है बट ध्यान से देखें, आई परसेंट थ्री। तो ये आई परसेंट थ्री का क्या मतलब है? ये मॉड्यूलस ऑपरेटर यूज़ किया है, ये वैसे मैंने पहले भी समझाया था लेकिन मैं फिर से क्लैरिफाई कर दूं कि अगर फ़र्ज़ करो कि आई की वैल्यू ज़ीरो हो तो मॉड्यूलस के बाद, मॉड्यूलस थ्री के बाद भी इसकी वैल्यू ज़ीरो ही होगी। अगर आई की वैल्यू वन हो तो मॉड्यूलस के बाद भी वन होगी, राइट। तो इस तरह मैं मल्टीपल केसेस आपको दिखाता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि हो क्या रहा है। जब टू होगी तो मॉड्यूलस के बाद भी टू होगी, थ्री होगी तो मॉड्यूलस के बाद ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। फिर फोर हो गई तो मॉड्यूलस के बाद वन हो जाएगी, फाइव होगी तो मॉड्यूलस के बाद टू हो जाएगी, राइट। और इसी तरह ये पैटर्न चलता रहेगा, यानी कि मैं अगर सिक्स लिखूंगा तो उसका फिर मॉड्यूलस के बाद ज़ीरो हो जाएगा, और फिर सेवन पे होगा वन, एट पे होगा टू, और मतलब ये सारा जो है ना pattern zero one two zero one two zero one two ये रिपीट होता जाएगा सारे वन सिक्सटी नंबर तक। और मैं चाह रहा हूँ कि पैटर्न आ जाए हमारे पास, ठीक है।
वो पैटर्न आपको बड़ा अच्छा लगेगा जब ये हम इम्प्लीमेंट पूरा कर लेंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ लिखा आई परसेंट थ्री, यानी कि ज़ीरो, वन और टू, तीन किस्म के ब्लॉक्स मजीद भी आप कर सकते हैं, आई परसेंट फाइव भी कर सकते हैं, आई परसेंट टेन भी कर सकते हैं, जितने मर्जी आप ब्लॉक्स चाहते हैं। लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल हम सिर्फ तीन रंगों के ब्लॉक्स बनाना चाह रहे हैं। ऑलराइट, अब मैं जाता हूँ नीचे और जहाँ भी इस ब्लॉक जो है वो बुलियन के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है वहाँ उनको उसको अब इंटीजर के तौर पे इस्तेमाल करना है। तो लेट्स सी देयर, यहाँ आप देख सकते हैं बुलियन के तौर पे इस ब्लॉक इस्तेमाल हो रहा है। तो हम यहाँ कहते हैं इस ब्लॉक जो भी है is not equal to minus one. अगर माइनस वन के इक्वल नहीं है तो फिर कोलिजन हो। फॉल्स का मतलब माइनस वन है। अब तो पहले इस ब्लॉक माइनस वन नहीं था, यानी कि ज़ीरो वन या टू था, और जब बॉल टकराई ब्लॉक से तो वो माइनस वन हो गया इस ब्लॉक, यानी कि वो ब्लॉक गायब हो गया, ख़त्म हो गया। और अब मैं नीचे जाता हूँ मज़ीद, या रेंडर में हमने काफ़ी चीज़ें बदलनी। यहाँ अब ये बुलियन के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, तो हम यहाँ कह सकते हैं इस block is not equal to minus one, तो फिर ऑरेंज कलर, वरना गायब। ये तो ठीक है, लेकिन इसमें बाकी ज़ीरो वन टू नहीं आ रहे पूरे, ठीक है, वो केसेस भी हमने भरने हैं। तो हम ये कर सकते हैं कि हम इफ एल्स की बजाय हम स्विच स्टेटमेंट को इस्तेमाल कर सकते हैं। और स्विच स्टेटमेंट में केस होते हैं, case zero, case one, case two और केस डिफ़ॉल्ट। केस डिफ़ॉल्ट का मतलब है कि डिसअपियर हो जाए, राइट, और ज़ीरो वन टू का मतलब है कि कोई स्पेसिफिक कलर दिखा दे, शो कर दे। अभी फ़िलहाल ज़ीरो वन टू या कोई भी माइनस वन के अलावा नंबर होगा उसमें ऑरेंज ब्लॉक ही आएगा। तो अब मैं ये सारा सेलेक्ट कर रहा हूँ और मैं इसको फ़ौरन से पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है, और घबराना नहीं है, वेरी सिंपल। इसमें हो ये रहा है कि हम स्विच कर रहे हैं इस ब्लॉक के नंबर की बेस पर। अगर वो ज़ीरो है तो कह रहे हैं रेड कलर, अगर वो वन है तो कह रहे हैं ब्लू कलर, अगर वो टू है तो ग्रीन कलर। अगर ज़ीरो वन टू में से कोई भी नहीं है, यानी कि कह लें तो माइनस वन है, तो फिर बैकग्राउंड कलर, वही जो रेड और ग्रीन का ग्रेडियंट था, तो दैट्स इट। तो ये देखें हमारा रिजल्ट, तीन रंगों के ब्लॉक्स, ग्रीन, रेड और ब्लू। और मैं खेलता हूँ तो इट्स वर्किंग एब्सोल्युटली फाइन। और यही हमारी improvements थी जो हमने breakout के अंदर करनी थी। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने इस सीरीज़ को एंजॉय किया होगा, लेकिन ये वीडियो भी ख़त्म नहीं, अभी हमने मज़ीद कुछ बातें करनी है और कुछ challenges हैं आपके लिए जो कि मुझे उम्मीद है कि आप लोग उनको कर पाएंगे, ज़ाहिर है, क्योंकि आप लोगों ने इतना कुछ तो सीख लिया तो कुछ challenges तो बनते हैं, नहीं? हमने इस breakout की सीरीज़ में क्या क्या सीखा? Basic object oriented game development, consistent movement on all computers using delta time, use of array and grid, advance movement भी सीखी हमने, जो कि मैंने यहाँ लिखा नहीं लेकिन सीखी एडवांस मूवमेंट, यानी कि ट्रिगोनोमेट्री के इस्तेमाल से एंगल एंगल मूवमेंट, राइट, और basic concept of increasing difficulty, कि जब हम game को मुसलसल खेलते हैं तो game आहिस्ता आहिस्ता मुश्किल होती है, जिससे फिर प्लेयर जो है वो इंगेज करता है game के साथ और game में चैलेंज आता है जो कि ज़रूरी है।
स्कोरिंग का कॉन्सेप्ट कि ब्लॉक को जब ब्रेक करते हैं, तोड़ते हैं तो हमें स्कोर मिलता है, ठीक है, और इसी तरह स्कोर मिलता रहता है। और फिर आखिर में जो कि बहुत ज़रूरी थी चीज़, वो है player agency. कि player agency क्या चीज़ होती है। Player agency से मुराद यह है कि जो प्लेयर है वो किसी ना किसी तरीके से गेम वर्ल्ड के साथ मीनिंगफुल कोई अच्छा इंटरेक्शन कर सके, राइट, कोई ऐसा इंटरेक्शन कर सके कि जो मायने रखता हो। तो that's it. उसके अलावा जो भी कुछ Learning Points होंगे वो मेजॉरिटी जो है वो प्रीवियस गेम सीरीज़ में कवर हैं, जैसे कि पोंग में हमने गेम लूप को कवर किया और भी बहुत सारी चीज़ों को कवर किया। तो अब हम बात करते हैं Potential Improvements और challenges की। ये वो चीज़ें हैं जो अगर आप नहीं कर पाए तो इसका मतलब यह है कि आपने इस सीरीज़ breakout से बहुत कम चीज़ें सीखी हैं या फिर नहीं के बराबर कुछ भी नहीं सीखा। तो लिहाजा अगर आप इनको ना कर पाए तो ऑफकोर्स आप मुझे कह सकते हैं कि आपको यार मदद कर दो, Programmer Cheema या जो भी सीन है, लेकिन अ, असूलन तो ये होना चाहिए कि ये इतनी मुश्किल नहीं है और ये challenges improvements आप खुद भी कर सकते हैं और ये करने आपको, ये मेरी तरफ से आपको चैलेंज है अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं, अगर आपने पिछली सारी breakout series और पोंग की वीडियोस देखी हैं तो। तो पहला चैलेंज ये है कि अगर बॉल एक ख़ास किस्म के ब्लॉक से टकराए, एक सर्टेन किस्म के, ख़ास भी नहीं कहना चाहिए, मतलब मिसाल के तौर पे रेड ब्लॉक से टकरा जाए या ब्लू से या ग्रीन से, किसी एक कलर ब्लॉक से टकरा जाए, तो गेम प्ले में उसका एक असर होना चाहिए, कोई असर आए गेम प्ले में जब वो किसी एक ब्लॉक से टकराए। मिसाल के तौर पर एग्जाम्पल जो मैंने दिया वो ये कि अगर, अ, बॉल जो है वो येलो ब्लॉक को टकराए तो फिर बॉल की स्पीड बढ़ जाए, और अगर ब्लू ब्लॉक को टकराए तो बॉल की स्पीड कम हो जाए। इसी तरह अगर, अ, ग्रीन ब्लॉक को टकराए तो पैडल का जो विड्थ है वो बढ़ जाए, और अगर रेड ब्लॉक को टकराए तो पैडल की जो विड्थ है वो कम हो जाए। तो इस किस्म के मल्टीपल इफेक्ट्स आप डाल सकते हैं कि एक ब्लॉक से टकराएं तो फिर उससे क्या हो सकता है। ऑफ कोर्स ये आपकी इमेजिनेशन में मैं छोड़ता हूँ। और उसके बाद जो दूसरा चैलेंज है या जो दूसरी इंप्रूवमेंट है वो ये है कि आप ब्लॉक एज डिटेक्शन डालें। ब्लॉक एज डिटेक्शन से, से क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि अगर बॉल जो है वो ब्लॉक के, अ, राइट साइड से टकराए तो फिर वो लेफ्ट साइड पे रिफ्लेक्ट हो, राइट। I think ball अगर ब्लॉक के राइट साइड पे टकराए तो वो राइट साइड पे रिफ्लेक्ट होगा, राइट। मतलब आप समझ गए कि नीचे से भी, लेफ्ट से भी, राइट से भी, ऊपर से भी, हर चारों जो एजेस हैं ना ब्लॉक के, उसकी डिटेक्शन हो बॉल के साथ, और उसके मुताबिक फिर बॉल रिफ्लेक्ट करे। कीबोर्ड के इवेंट्स भी आपने डालने हैं। अभी जो game है वो माउस से चलती है और उसमें कीबोर्ड इवेंट्स नहीं है। तो कीबोर्ड इवेंट से क्या मुराद है कि हम लेफ्ट और राइट का बटन दबाएं या फिर ए और डी का बटन दबाएं, ठीक है, तो पैडल जो है वो राइट लेफ्ट मूव करे, जैसे कि हमने पोंग में किया था। इसी तरह जब हम स्केप का बटन दबाएं, अ, तो गेम पॉज हो जाए, गेम रुक जाए। और फिर जब हम स्केप का बटन को दोबारा दबाएं जब गेम पॉज थी, तो फिर गेम फिर से स्टार्ट हो जाए, फिर से चल पड़े उसी जगह से जहां गेम पॉज हुई थी। आखिर में ये है कि जब सारे ब्लॉक्स डिस्ट्रॉय हो जाएं, जब सारे ब्लॉक्स डिसअपियर हो जाएं, स्क्रीन में से गायब हो जाएं, तो फिर you win का टेक्स्ट आना चाहिए बड़ा सा स्क्रीन के ऊपर, हम्म, क्या आप ये कर सकते हैं? ये वो चैलेंज है। अगली गेम सीरीज़ है स्पेस इन्वेडर्स की, और वो इंतहाई टफ होगी। मैं, मुझे मतलब बहुत, मैं क्लियरली बात कर रहा हूँ कि वो टफ होगी, क्योंकि उसमें मल्टीपल क्लासेस होंगी, उसमें काफ़ी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होंगी मेरे ख्याल से, हो सकती हैं। ये जब ये पांच games की सीरीज़ है, उसमें से जो सबसे मुश्किल सीरीज़ है ये अगली सीरीज़ ही है स्पेस इन्वेडर्स की। बाकी जो स्पेस इन्वेडर्स के बाद जो दो सीरीज़ हैं वो आसान ही है, बस लैंग्वेजेस डिफरेंट हैं तो हो सकता है वो भी मुश्किल हो, लेकिन स्पेस इन्वेडर्स की सीरीज़ सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। तो लिहाजा तैयार हो जाइए एक और बड़े एडवेंचर के लिए, एक और बड़े जर्नी के लिए game programming की। अपना अपने घर वालों का ख्याल रखें और खुश रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, अगली वेल, सीरीज़ में। अम, अल्लाह हाफिज़।